हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बनाने वाले हैं मोमोज सोया बीन की मोमोज है पहुत ही टेस्टी होती है सोया बीन की मोमोज भी तो इसे बनाने के लिए हम लेंगे सोया बीन सोयाब इनको भिंगो देंगे पानी में भिंगो कर इसे थोरी देर छोड़ देंगे इसे छोड़ने के बाद फिर इसे में पानी गार के निकाल लेंगे इसे पीछ लेंगे पारी कटीवी सिमला मिर्च लेंगे प्याज लेंगे हरी मिर्च लेंगे टेमाटर लेंगे अद्रक लहसन लेंगे अद्रक लहसन को हमने कूछ दिया था नमक लेंगे पनीर मसाला थोरा से लेंगे पनीर मसाला से इसकी तेस्ट बहुत ही अच्छी आएगी मिक्स कर देंगे उसके बाद लेंगे एक पेन उसमें रखेंगे एक चम्मा चोईल उसे गरम हो जाने के बाद इसे उसमें रख देंगे थोड़ी देर हम इसको उसमें भूनेंगे एक से दो मिनट भूनने के बाद इसे हम निकाल देंगे अब हम लेंगे एक बोईल उसमें रखेंगे मैदा एक कटोड़ी मैदा नमक स्वाद अनुसार ओल दो चम्मच मिक्स करेंगे अच्छे से उसके बाद थोड़ी थोड़ी पानी रखकर आटे को गुंद लेंगे अच्छे से आटे के गुंद लेंगे तो आटा रेटी हो गई है छोटा छोटा से हम लेंगे आटा एक दम थोड़ा सा लेंगे पतला इसे बनाना है तो ऐसा बेल लेना है ना मोटा ना पतला उसके बाद हम इसमें रखेंगे सोयावीन इसे मोमोच का साइज दे देंगे बहुत इजी है इसका मोमोच का साइज देना करण एकास का साइजदी रखेंगे साइज का जा ढ 돼स है कि फ्ट्यों इसका हैふ झाल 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 झाल